Hello beautiful people, welcome and welcome back to my channel. यहाँ पे आज हम देखेंगे हमारे व्यूवर्स की लाइफ में जो भी blockage है, उनके रिलेशनशिप को लेकर, उनके करियर को लेकर, वो कब तक ख़त्म होगा और क्या ही blockage है और क्यों ये blockage आ रहा है। ठीक है, यहाँ पे जर्नल रीडिंग होने वाली है सभी ज़ोडिएक sign के लिए और timeless रीडिंग है। ठीक है, अगर आपको लगता है आपकी लाइफ में किसी भी सिचुएशन में कोई भी blockage है, लाइक रिलेशनशिप है, करियर है, तो आप ये रीडिंग देख सकते हैं। ठीक है, timeless रीडिंग होने वाली है। ओके, देखिए सब थोड़ा फ़नी है, लेकिन अगर मैं कहूँ कि आप लोग सोशल मीडिया पे ज़्यादा ही अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं तो ऐसा बिल्कुल भी मत कीजिएगा। सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसको आप अपने एंटरटेनमेंट के लिए तो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सोशल मीडिया कई तरीके से हमारे लिए गलत भी साबित हो रहा है। हम अपने सारे काम छोड़कर अपने करियर का या अपने आ, बाकी और भी बहुत सारे काम होते हैं हमारे, उन सबको छोड़कर हम सोशल मीडिया पे लगे रहते हैं, तो वहाँ कोई हमें डिस्टर्ब करता नहीं तो हमारा आर्ग्यूमेंट हो जाता है। तो सबसे थोड़ा अलग है, लेकिन अगर आप लोग अग्री करेंगे तो। सेकंड चीज़ ये है कि रिलेशनशिप के ऊपर काफ़ी असर पड़ते हुए देखा जा रहा है सोशल मीडिया की वजह से, क्योंकि क्या होता है कि आ, हम लोग स्टॉक करने लगते हैं अपने पार्टनर को। लाइक आपका पार्टनर का अगर अकाउंट है तो आप वहाँ पे उसको स्टॉक करेंगे इस तरीके से कि किसने उसकी लाइक की वीडियोस, उसने किसको फॉलो किया, किसने उसको फॉलो किया। हाँ, और ये सब भी होता है कि काफ़ी ज़्यादा लड़के और लड़कियाँ क्या करते हैं, मैसेजेस करते हैं अब किसी को भी उठा करके, अब सामने वाला पर्सन बात करने लग गया और रिश्ते फिर टूटते हैं। ये सब चीज़ें होती हैं, तो इन सब चीज़ों से आप आगे बढ़े ना करें। हाँ, सोशल मीडिया के ऊपर अपना टाइम स्पेंड करना लाइक पाँच या दस मिनट आप सेट कर लें, ठीक है। आप अपने दिन का टाइम नोट नोट करना शुरू कीजिएगा। अगर आप में से कोई भी इस रीडिंग में इंटरेस्टेड है या फिर आपको ठीक लग रही है रीडिंग, तो आपने कितनी कितनी देर सोशल मीडिया के ऊपर रील्स या शॉर्ट्स देखे या सोशल मीडिया के ऊपर कितना टाइम निकाला है। अपने एंटरटेनमेंट के अलावा आप लोग टाइम वेस्ट करते हैं। यहाँ पर ये एक स्ट्रॉन्ग मैसेज है। तो ये एक blockage मुझे काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है, चाहे बच्चे हैं, बड़े हैं, चाहे हाउस वाइफ हैं, ओके। और काफ़ी ज़्यादा टाइम मेरे को लग रहा है कि रिलेशनशिप में भी यही स्टॉक करने की एनर्जी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है यहाँ पे। तो ये सबसे बड़ा एक कारण है। सोशल मीडिया आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट कर रहा है। सोशल मीडिया की वजह से आपकी लाइफ में कुछ तो सीन क्रिएट हुआ है जो सही नहीं है।
यहाँ पर सोशल मीडिया की वजह से आपका टाइम तो जा ही रहा है, फिर इसको हटा देते हैं हम। आपकी लाइफ में जो blockage देखने को मिल रहे हैं वो आपकी लाइफ काफ़ी ज़्यादा अच्छी चल रही हो सकती, या तो आपने शुरू से स्ट्रगल किया है या तो काफ़ी आपने अप एंड डाउन देखे हैं। आप हमेशा एक उम्मीद में रहें कि मेरी लाइफ में सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी, लेकिन इसमें क्या हुआ, जब भी आपने किसी भी पर्सन से सपोर्ट मांगने की कोशिश की, उन्होंने हाँ तो बोली, किसी ने आपको सपोर्ट नहीं किया। सच कहूँ तो आपके आपके है ना पीछे से बातें करने वाले काफ़ी ज़्यादा लोग मुझे दिखाई दे रहे हैं, जो कि आपको हंसता हुआ देखकर तो खुश नहीं होते, लेकिन रोता हुआ देखकर ज़्यादा खुश होते हैं। कुछ ऐसे लोग हैं आपके आसपास, ठीक है। यहाँ पे मुझे आपके रिलेशनशिप में थर्ड पार्टी सिचुएशन भी दिख रही है कुछ, ठीक है। लेकिन आपको पता है क्या करना है, अगर मैं guidance की बात करूँ तो आपको ये करना रहेगा कि आपको सेल्फ लव और थोड़ा डिफेंसिव मोड में आना पड़ेगा, थोड़ा सा। आप बैठकर रोने की जगह सामने वाले को जवाब दे सकते हैं। ये गलत बात है, लेकिन अगर आप सुन रहे हैं अपनी लाइफ में, सुनते ही जा रहे हैं, सुनते ही जा रहे हैं सबकी, तो ये एक तरीके से गलत भी हो, होता है फिर, ठीक है ना। किसी ऐसे पर्सन को आपने डेट किया हो सकता है जो आपके साथ सोशल मीडिया के ऊपर मिला और आपने प्यार उसके साथ ज़ाहिर किया, वो आपके साथ रिलेशनशिप में आया और आपने उस पर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट कर लिया। ये सब चीज़ें भी मुझे यहाँ बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली दिखाई दे रही हैं। अगर आप ऐसे किसी भी पर्सन का वेट कर रहे हैं कि वो आपसे मिलने आएगा, तो हाँ स्ट्रॉन्ग चांसेस हैं उस पर्सन ने अगर आपसे नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन बना ली है तो वो पर्सन आपसे मिलने भी आएगा और आपके साथ रिश्ते की नई शुरुआत भी करेगा यहाँ पर, ठीक है। नई शुरुआत दिखाई दे रही है। और अगर आपके करियर में यहाँ पे blockage आ रहे हैं तो जिनके पास जॉब नहीं है ना, उनके पास जॉब लग सकती है, लेकिन आपकी सिटी से बाहर लगेगी कहीं पर जॉब, ठीक है। हम्म जॉब के लिए अगर आप वेट कर रहे हैं कॉल मैसेज का कहीं से, इंटरव्यू देने के बाद, तो कॉल मैसेज आपको आ सकता है, ज्वाइनिंग लेटर आपको मिल सकता है। यहाँ पे आपकी जॉब की शुरुआत हो सकती है, ओके। यहाँ पर कोई तो पर्सन है जो आपको लेकर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव है। और फाइनेंस की बात करूँ तो आपके दिल दिमाग में 24 घंटे इस वक्त फाइनेंस को अपने इम्प्रूव करने की ही बात चल रही होगी। किसी पर्सन को लेके आप मुझे यहाँ पॉजिटिव भी दिख रहे हो, कोई पर्सन आपको लेकर यहाँ पे पॉजिटिव दिख रहा है, या आपका वो पार्टनर हो सकता है जिसके साथ नई शुरुआत करना चाहते हो। सिंगल्स के लिए ये मैसेज है, आपके पार्टनर से आपकी यहाँ पे शादी होते हुए दिखाई दे रही हो। अगर कोई मैरिड पर्सन दिख रहा है तो आपकी शादी अपने पार्टनर से मतलब ना ख़राब नहीं होगी, चलते जाएगी। यहाँ पर आपकी शादी या आपके रिलेशनशिप में कोई तो पर्सन है फीमेल जिसने बहुत सारा कुछ नेगेटिव किया हुआ है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा blockage आ रहे हैं। ठीक है, अब ये blockage बॉटम की एनर्जी में आया है तो आप दोनों की तरफ से ये blockage हो सकता है। हो सकता है किसी पर्सन ने आपकी तरफ से या फिर आपके पार्टनर की तरफ से कुछ तो मेजर इश्यूज़ आए हैं आपके रिलेशनशिप में, आपकी शादी में। यहाँ पर देखूँ तो कोई फीमेल मुझे ये सब चीज़ें नेगेटिव एनर्जीज यूज़ करती हुई आप दोनों के, आपके और आपके पार्टनर के रिलेशनशिप में ब्लॉकेजेस क्रिएट करती हुई दिखाई दे रही है। ये नेगेटिव एनर्जी बॉटम में है, इसीलिए मैं ये कह रही हूँ कि हो सकता है आपकी तरफ से हो, क्योंकि कह नहीं सकते ना कि आ, आपके आसपास कोई ऐसा पर्सन नहीं है, क्योंकि यहाँ पर मैंने कहा कि लोग आपको रोता हुआ देखकर ज़्यादा खुश होते हैं, तो यहाँ पर आपकी तरफ से भी मुझे ऐसे लोग दिखाई दे रहे हैं और हो सकता है आपके पार्टनर की तरफ से भी हो। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा अवेयर रहने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर मुझे लग रहा है कि किसी ने तो आपके करियर में और फाइनेंस में और रिलेशनशिप में blockage क्रिएट किया है, जिसकी वजह से आपके लाइफ में हर जगह अप एंड डाउन्स देखने को मिले हैं। या तो सिंगल है तो शादी हो ही नहीं रही है, अगर किसी रिलेशनशिप में तो रिलेशनशिप में नेगेटिविटी है, आगे नहीं बढ़ पा रहा है, ऑन ऑफ सिचुएशन है, या पार्टनर के साथ आपके एक से ज़्यादा ब्रेकअप हो सकता है। इसका कारण कोई तो फीमेल ऐसी हो सकती हैं जिन्होंने नेगेटिव एनर्जीज यूज़ की हैं, और कोई भी हो सकता है ये, आपको तो पता होगा कि कौन है, आपको डाउट ज़रूर होगा और शायद आप एक, एक लिमिट तक जानते भी होंगे कि ये पर्सन कौन है। तो यहाँ पर आपके ना बस रिलेशनशिप में और करियर में यही blockage दिख रहा है। सबसे पहले मैं हमेशा आप लोग को ये बात कहती हूँ कि अपनी खुशियाँ हैं ना दुनिया में ज़ाहिर ना किया करो। मतलब लोग ना फोटोग्राफ डालना शुरू कर देते हैं, वो सब नहीं, किसी को मत दिखाओ कि आप कितना खुश हो, क्योंकि लोग ना जेलेसी में यहाँ पे क्या करते हैं, फिर black magic, negativity, evil eye, ये सब हो जाता है। किसी को मत बताओ, अपने आप को हमेशा ऐसे बताओ कि हम बहुत परेशान हैं, दिखाओ। लेकिन अच्छा, मन की शांति ज़्यादा ज़रूरी होती है कि अगर आप मन से शांत हैं, मन से खुश हैं, तो आपको किसी को दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जिनके पास बहुत थोड़ा होता है और वो दुनिया को दिखा देते हैं ना, वो बहुत बहुत थोड़ा भी ऊपर वाला कहता है बेटा हो गया तुम्हारा, ईविल आई आ गई है, ब्लैक मैजिक आ गया है। कुछ लोग ट्रस्ट नहीं करते, लेकिन मैं ट्रस्ट करती हूँ इन सब चीज़ों में, इसलिए मैं आपको बताती हूँ कि ये सब चीज़ें एक्चुअल में होती हैं, लोगों को बर्दाश्त नहीं होता। तो यहाँ पर आपकी लाइफ का blockage ये है। नई शुरुआत बहुत अच्छी है आपकी लाइफ में, आप कोशिश भी बहुत करते हैं रिलेशनशिप को इम्प्रूव करने की, आप बहुत कोशिश करते हैं जॉब में आगे बढ़ने की, फाइनेंस स्ट्रॉन्ग करने की, अपनी हेल्थ को अच्छा रखने की, बैलेंस करने की, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी होता नहीं है। यहाँ पे आपको हो जाती है ये सारी प्रॉब्लम कि आपके ब्लॉकेजेस क्रिएट हो जाते हैं, आपकी हेल्थ अप एंड डाउन हो जाती है, फाइनेंशियल इश्यूज़ आ जाते हैं, जॉब में इश्यूज़ आ जाते हैं, आपकी आपकी रिलेशनशिप में इश्यूज़ आ जाते हैं, क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव एनर्जीज़ यूज़ की जाती है। नेगेटिव एनर्जीज़ के ज़रिए आपको कंट्रोल किया जाता है और कंट्रोलिंग एनर्जी तो है ही आपकी लाइफ में। तो यहाँ पर क्या करना है आपको, सबसे पहले तो आप सोशल मीडिया से थोड़ी सी दूरी बनाएं, ओके। दूसरा ये कि आप जितना हो सके थोड़ा स्पिरिचुअल बने, कि थोड़ा ढूंढें कि इन सब चीज़ों से कैसे बचा जाए।
ब्लैक मैजिक फील होता है, आप उसको रिमूव करवा सकते हैं, ठीक है। अपनी खुशियों को दूसरों से छुपाना शुरू कीजिए। आज ये मैं नॉर्मल आपको मैसेजेस दे रही हूँ, ठीक है, मैं आपको guidance दे रही हूँ, बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है क्योंकि सभी लोग अपनी अपनी लाइफ में बहुत मेच्योर हैं और डिसीज़न ले सकते हैं अपनी लाइफ का। सिर्फ guidance दे रही हूँ मैं, ठीक है। अपने रिलेशनशिप को ब्लैक मैजिक से बचाने के लिए आप रिमूव भी करवा सकते हो, आप खुद भी रिमूव कर सकते हो। हील करो अपने रिलेशनशिप को, क्योंकि यहाँ पे रिलेशनशिप और सभी जगह पे फाइनेंशियल इश्यूज़ हैं और आप मैरिड हैं तो ऑब्वियसली आपकी शादी में अप एंड डाउन आएंगे। आप सिंगल हैं तो यहाँ पे ब्लैक मैजिक आपकी शादी पे हो रखा है कि आपकी शादी ही ना हो, रिलेशनशिप में ही दिक्कत है तो फिर शादी होगी कैसे, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी रीडिंग, I hope आपको guidance मिली होगी। Thank you for watching, bye.